जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा ये यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. ये जब ये kisan andolan जब से चल रहा है तो आपने यूट्यूब पे ना एक लड़की देखी होगी, सो कॉल्ड इंटरनेशनल शूटर पूनम पंडित। वो kisan andolan के मंचों से बहुत ज़्यादा बोलती थी और चपड़ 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 सारा दिन बोलती थी। उसकी बहुत सारे वीडियोस जो थी वो, वो यूट्यूब पे चल रहे थे। फिर पता नहीं किस बात पे kisan andolan के जो नेताजी लोग थे वो उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए। फिर उसको उन्होंने kisan andolan से डिबार कर दिया, भगा दिया और मंच से, मंच पर चढ़ने नहीं दिया। एक बार तो मंच से धक्का दे के उतार दिया। ये सब बहुत सारी बातें उसके साथ बड़ी कंट्रोवर्शियल थी, वो फिगर बन गई थी। और kisan andolan का कोई भी नेता जो है उसको नहीं चाहता था कि वो हमारे kisan andolan में दिखाई दे या <clears throat> मंच पे दिखाई दे। उन्होंने कहा जी इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। खैर सब पर kisan andolan किसी की बपौ, वो लड़की ये कहती है कि kisan andolan किसी की बपौती नहीं है और मेरा तो पूरा हक है, मैं तो kisan andolan में किसानों के हक की लड़ाई लड़ रही हूँ, मैं तो आऊँगी। हाँ, स्टेज पे चढ़ने दे या न दे वो kisan andolan की जो वो यूनियंस है उनका है। तो ये kisan andolan में जो ये लड़की पॉपुलर हुई है ना, पूनम पंडित है इसका नाम, ये बुलंदशहर साइड की कहीं यूपी की रहने वाली है। ये अपने आप को इंटरनेशनल शूटर बताती है। तो मुझे कई लोगों ने जो shooting से जुड़े हुए लोग हैं उन्होंने कहा था अब ये इसको ज़रा एक्सपोज करने की ज़रूरत है कि ये कोई इंटरनेशनल शूटर वूटर नहीं है। तो और ये खुद को इंटरनेशनल स्पोर्ट्समैन बताना ये एक बड़ी व्यापक समस्या है और एक व्यापक ये एक भ्रांति है जो समाज में फैली हुई है। और हमारे, हम लोग एजुकेशन से जुड़े हुए हैं ना, तो बहुत सारे हमारे पेरेंट्स भी इस झांसे में आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल ये कुछ गेम्स ऐसी हैं कि ये जैसे टाइक्वांडो है और ये मार्शल आर्ट्स हैं, फिर ये shooting जैसी गेम्स हैं। इसमें क्या है कि बहुत सारे क्लब जो है ना आजकल सक्रिय हो गए हैं और ये डिफरेंट स्कूल्स और कॉलेजेस में ये अपना धंधा चलाते रहते हैं। और ये इनके जो लोग हैं, जैसे कोई लड़का उसने टाइक्वांडो की थोड़ी बहुत ट्रेनिंग ले रखी है तो वो जो है किसी स्कूल में पहुंच जाएगा, जी मैं टाइक्वांडो ट्रेनर हूँ। और स्कूल जो है जाके, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे यहाँ शिक्षा के नाम पे एक बहुत बड़ा धोखा, एक आई वॉश चल रहा है कि कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते दिखते रहने चाहिए बच्चे, उनकी फ़ोटो जो है वो छापते रहते हैं कि हाँ जी हमारे स्कूल में तो ये भी होता है, हमारे स्कूल में ये भी होता है, हम तो आपके बच्चे को अपने स्कूल में जो है ना वो एकदम सुपरमैन सुपर हीरो बना रहे हैं। हम जैसे हिंदी फिल्म का हीरो होता है, उसको तो नाचना भी आता है, उसको तो गाना भी आता है, उसको तो म्यूज़िक भी आता है, वो तो ड्राइंग पेंटिंग भी जानता है, वो तो कराटे का भी मास्टर है। तो इसलिए इस प्रकार की एक्टिविटीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं। तो ये इस प्रकार के जो ये shooting और टाइक्वांडो जैसे जो ये कोचेज़ होते हैं ना, ये क्या करते हैं कि पेरेंट्स को बोलते हैं कि साहब वो आपके बच्चे का सिलेक्शन हो गया है, वो मैं स्टेट खिलाने ले जा रहा हूँ, नेशनल खिलाने ले जा रहा हूँ, एक नेशनल टूर्नामेंट है। तो पेरेंट को लगता है कि साहब मेरा बच्चा तो नेशनल खेलने गया हुआ है, और वो पता लगा कि आपके बच्चे को वो ले गया और कहीं चार दिन जो है किसी स्कूल में एक टूर्नामेंट हुआ जहाँ पाँच सात ऐसे ही इसी प्रकार के कोचेज़ ने अपने अपने स्कूल के बच्चे मंगाए हुए थे और उसका नाम रख दिया गया नेशनल टूर्नामेंट। वहाँ से आपका बच्चा जो है, अच्छा वो होता क्या है कि बीस में से पंद्रह बच्चे जो है वो गोल्ड मेडल ले आते हैं, उसमें से और पाँच सात सिल्वर ले आते हैं। पेरेंट बड़ा खुश होता है कि जी साडा मुंडा गया सीगा, साडी कुड़ी गई सीगी, दो गोल्ड मेडल नेशनल चो जित के ले आई है। ये हमारे स्कूल में भी होता था, पेरेंट बड़े खुश होते थे कि हमारा बच्चा तो जी नेशनल। वो आपने अक्सर अखबारों में पढ़ा हुआ ना कि फलाना खिलाड़ी था, उसके पास टोकरी भर के मेडल थे, फिर भी उसको नौकरी नहीं मिली। तो मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि भैया टोकरी भर के जो मेडल है, सबसे पहले तो मेडल का पता लगाओ कि किस लेवल के मेडल हैं, किस टूर्नामेंट के मेडल हैं। तो एक सिंपल सा एक फार्मूला होता है कि जो कोई भी स्टेट या नेशनल लेवल का जो टूर्नामेंट होता है वो मान्यता प्राप्त टूर्नामेंट तभी माना जाएगा जब उसको उस देश की मान्यता प्राप्त फेडरेशन उस टूर्नामेंट को आयोजित करेगी, उस टूर्नामेंट को प्रमाणित करेगी। वो उस फेडरेशन का मान्यता प्राप्त टूर्नामेंट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए रेसलिंग है तो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है जो कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग नामक एक अंतर्राष्ट्रीय फेडरेशन है, उससे एफिलिएटेड है, उसके द्वारा मान्यता प्राप्त है। वो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो टूर्नामेंट कराती है, आधिकारिक टूर्नामेंट, उसको कहते हैं नेशनल चैंपियनशिप। उसमें उसके द्वारा एफिलिएटेड सभी स्टेट यूनिट्स पार्टिसिपेट करते हैं। तो ऐसा जब आधिकारिक टूर्नामेंट आपका बच्चा जब खेलने जाता है तो उसको कहते हैं नेशनल चैंपियनशिप। वो अलग-अलग एज ग्रुप्स की हो सकती है, वो एकदम छोटे बच्चों की हो सकती है, वो स्कूल लेवल की हो सकती है। तो स्कूल लेवल के लिए अलग फेडरेशन होती है, स्कूली के गेम्स जो कराती है वो हमारे अजगर सर जिसके प्रेसिडेंट थे ना, school games federation of India, हालांकि उन्होंने भी बहुत बड़ा उसमें फर्जीवाड़ा मचा रखा था, वो मैंने अपनी वीडियोज़ में बताया है, आप वहाँ देख लीजिएगा। तो उसी तरह सब जूनियर की होती है, जूनियर की होती है, कैडेट्स की होती है, उसके बाद यूथ की होती है, उसके बाद सीनियर्स की होती है, वेमेन की अलग होती है, मेन की अलग होती है। तो ये सब आधिकारिक टूर्नामेंट्स होते हैं। तो यदि इनमें आपका बच्चा खेलने जा रहा है तब वो माना जाएगा कि वो नेशनल्स खेलने गया, और उस नेशनल चैंपियनशिप में यदि वो मेडल लेके आता है तब आप कहिए कि साहब हमारा बच्चा नेशनल्स में लेके आया है।
आपके स्कूल के एक फर्जी कोच ने एक फर्जी टूर्नामेंट जिसका नाम नेशनल चैंपियनशिप रख दिया और आपने अपना बच्चा वहाँ भेज दिया और वो चार मेडल जीत के ले आया, पाँच साल में आपके बच्चे ने बीस मेडल जीत लिए, तो आप अखबारों में जो फोटो छप छपवाते हैं ना कि हमारे बच्चे के पास तो जी बीस नेशनल के मेडल है, तब ये फर्जी मेडल होता है, ये फर्जी चैंपियनशिप होती है। तो इसी प्रकार ये जो नेशनल होता है, ऐसी इंटरनेशनल टूर्नामेंट भी ये फर्जीवाड़ा मचा देते हैं। जैसे नेपाल में करा दिया हम, अक्सर ये नेपाल एक बहुत बड़ा अड्डा है फर्जी नेशनल्स कराने का। ये टाइकवांडो और मार्शल आर्ट्स के भी सारे फर्जी नेशनल्स नेपाल में होते हैं, इस shooting के भी नेपाल में होते हैं। तो ऐसे ही एक फर्जी टूर्नामेंट में ये आपकी जो सो कॉल्ड किसान नेता है ना पूनम पंडित, ये गई थी साहब, कभी गई रही होगी एक आधी बार, तो उसी दिन से ये अपने आप को नेशनल शूटर बताती है, इंटरनेशनल शूटर, नेशनल भी नहीं, कि मैं इंटरनेशनल शूटर पूनम पंडित हूँ। तब ये इसका कभी डिस्ट्रिक्ट लेवल का भी स्टैंडर्ड नहीं रहा है। और जो आपकी जो नेशनल जो shooting की जो एसोसिएशन है ना, उसका नाम है साहब एन आर ए आई। ये एन आर ए आई जो है, जैसे हमारी डब्ल्यू एफ आई है तो shooting वालों की है N R A I. N R A I की एक वेबसाइट है जिसमें 2014 से लेकर आज तक सभी स्टेट लेवल, नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल के टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेंट्स और मेडल विनर्स की सूची दी हुई है। बहुत सारे लोगों ने बाकायदा सर्च करके दिखा है। तो इस पूनम पंडित ने कभी कोई एन आर ए आई का स्टेट लेवल का टूर्नामेंट में भी पार्टिसिपेट नहीं किया है, पर ये अपने आप को और, और दूसरी बात है, चलो पूनम पंडित तो अपने आप को नेशनल इंटरनेशनल शूटर बोलती है, तो भैया हमारा मीडिया क्या कर रहा है? मीडिया को तो ये बात पब्लिक को बतानी चाहिए ना। हर आप किसी भी मीडिया में देख लीजिए, यूट्यूब वालों को देख लीजिए, यूट्यूब चैनल में देख लीजिए, हर आदमी, हर पत्रकार सो कॉल्ड उसको जो है इंटरनेशनल शूटर बताता है। तो सब मीडिया वालों को तो ये तहकीकात करनी चाहिए ना कि हम जिसको इंटरनेशनल शूटर बना बता रहे हैं वो किस लेवल का शूटर है। भैया तुमको kisan andolan में भाग लेना है ना, तुमको सड़क जाम करनी करो ना, उसके लिए तुम्हारा नेशनल शूटर होना ज़रूरी नहीं है। टिकैत साहब कोई इंटरनेशनल पर्सनैलिटी नहीं है, फिर भी वो पिछले डेढ़ साल से सिंघू बॉर्डर पे सड़क जाम करके बैठे हैं, टीकरी बॉर्डर पे, गाजीपुर बॉर्डर पे। तो आप भी बैठ जाओ ना, आपको किसने मना किया है? पर वाई शुड यू क्लेम? तो अब ये इसके पीछे कारण क्या है कि ऐसे तो उनको कोई पूछेगा नहीं, तो सब मैं इंटरनेशनल शूटर हूँ और मैं किसान नेता पूनम पंडित हूँ, तो इसलिए मैं जो है सड़क पर बैठ के नेतागिरी कर रही हूँ और चपड़ चपड़ बोल रही हूँ। तो सब इस वीडियो बनाने का मतलब है कि आपके पास भी ऐसे बहुत से प्रलोभन आएंगे जब कोई व्यक्ति आपके बच्चों को बोलेगा कि लाई साहब मैं आपके बच्चों को इंटरनेशनल खिलाड़ी बना दूं।
पिछले साल दिल्ली में ऐसा एक केस हुआ कि एक पीटीआई ने एक अभिभावक को बोला कि लाइए मैं आपके बच्चे को इंटरनेशनल खिला दूं, और किसी यूरोप के किसी देश में कोई इंटरनेशनल टूर्नामेंट हो रहा था फुटबॉल या हॉकी का या ऐसी किसी गेम का, तो उसने बोला कि लाइए मैं आपको इंटरनेशनल खिला दूं आपके बच्चे को। तो वो जो पेरेंट था वो थोड़ा सा समझदार था, तो उसके एक परिचित थे, वो रेसलिंग कोच थे, तो उन्होंने बोला कोच साहब ये हमारे बच्चे को इंटरनेशनल खेलने का मौका मिल रहा है, तो ये आदमी है और ये कह रहा है जी मैं ढाई लाख रुपए में आपको पार्टिसिपेशन करवा दूंगा। तो उस कोच साहब ने बोला कि उसका नंबर मेरे को दे दो, उन्होंने नंबर दे दिया, इन्होंने फ़ोन मिला लिया, बोले हाँ जी कौन सा टूर्नामेंट है जी? बोले ये टूर्नामेंट है। तो बोले जी इंटरनेशनल टूर्नामेंट है। बोले हाँ जी इंटरनेशनल टूर्नामेंट है, तो आप खिला दोगे जी? मैं बोला हाँ जी खिला देंगे। कैसे खिला दोगे भाई? अरे भैया इंटरनेशनल टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए बच्चा पहले डिस्ट्रिक्ट खेलता है, जोन खेलता है, फिर स्टेट खेलता है, जब स्टेट में फर्स्ट आता है तो नेशनल्स खेलने जाता है, जब नेशनल्स में भी फर्स्ट आता है तब जाके उसका इंटरनेशनल टीम में भारत को रिप्रेजेंट करने के लिए चयन होता है ना। तो ये आप कौन सा फर्जीवाड़ा मचा रखा और कौन से फर्जीवाड़े के इस टूर्नामेंट में आप बच्चे को इंटरनेशनल खिला रहे हो ढाई लाख रुपए में? तो इसके बाद वो जो पीटीआई साहब थे दिल्ली एजुकेशन के, उन्होंने फिर कभी फ़ोन नहीं किया और वो बात आई गई होगी। तो साहब ये जितने भी लोग मेरे वीडियोस देख रहे हैं ना, ये आप भी ध्यान रखिए कि अगर आपका बच्चा भी किसी स्कूल कॉलेज में पढ़ता है तो आपको भी लोग ऐसे बेवकूफ़ बनाने वाले आएंगे कि लाओ आपके बच्चे को इंटरनेशनल प्लेयर बना दे। भाई साहब ऐसे कोई इंटरनेशनल प्लेयर नहीं बन जाता, पाँच सात दस साल पंद्रह साल की तपस्या होती है तब जाकर नेशनल्स में मेडल आते हैं। आई समझ में? जूनियर लेवल पे, सब जूनियर, कैडेट लेवल पे ना पे मेडल लेने के लिए पाँच सात साल जो है ना अखा अखाड़े में, ग्राउंड में, मैट पे, फील्ड में तपस्या करनी पड़ती है। सुबह दो घंटा, शाम को दो घंटा, पाँच साल लगातार, तब जाके बच्चा सब जूनियर, जूनियर, कैडेट खेलने लायक होता है, वो भी डिस्ट्रिक्ट, स्टेट। ऐसे कोई इंटरनेशनल नहीं हो जाता। इसलिए अगर आपके बच्चे को आपको कोई कोई स्कूल वाला, कोई कॉलेज वाला या इस प्रकार का कोई दिल्ली का पीटीआई अगर बोले कि मैं आपके बच्चे को इंटरनेशनल खिला दूंगा, तो बोले भैया ये फर्जीवाड़ा, और ऐसे इंटरनेशनल मेडल किसी काम के नहीं होते। सिर्फ मान्यत मान्यता प्राप्त टूर्नामेंट के मान्यता प्राप्त मेडल की ही वैल्यू होती है। इसलिए वो जो अखबारों में छपते हैं ना कि सब टोकरी भर के इस बच्चे के पास मेडल है, इसके बावजूद इसको नौकरी नहीं मिल रही, ये सब फर्जीवाड़ा होता है। जो सचमुच टोकरी भर के वाकई रिकॉग्नाइज्ड टूर्नामेंट्स में, रिकॉग्नाइज्ड इवेंट्स में, रिकॉग्नाइज्ड गेम्स में जो टोकरी भर के जो लोग मेडल लेते हैं वो बहुत अच्छे, बहुत अच्छी अच्छी नौकरियां उनको ऑफर होती हैं। इसलिए इस प्रकार के किसी प्रलोभन में मत फंसिए और इस प्रकार का कोई फर्जी टूर्नामेंट खिला के अपने बच्चे को पूनम पंडित मत बनाइए।
है ना, कि कोई फर्जी टूर्नामेंट खेल लिया, फिर आपका बच्चा और तो किसी लायक हुआ नहीं क्योंकि टूर्नामेंट तो फर्जी था, इसलिए अब kisan andolan में जो है आप चक्का जाम कर रहे हैं और मंच से धकेले जा रहे हैं। तो इस प्रकार का फर्जी इंटरनेशनल अपने बच्चे को मत बनाइए। जो मैंने सही तरीका वो बता दिया है कि सही तरीके से अगर आपके वाकई बच्चे को खिलाड़ी बनाना है तो ग्राउंड में भेजिए किसी अच्छे जानकार कोच के साथ, दो चार पाँच साल सुबह शाम, मैंने कहा ना दो घंटा सुबह दो घंटा शाम, पाँच सात साल तक जब बच्चा तपस्या करेगा, आठ नौ साल की उम्र में शुरू हो जाएगा, तब जाके पंद्रह साल की उम्र में सब जूनियर कैडेट खेलने लायक होगा और उसी को खिलाड़ी मानिए। और इतनी तपस्या के बाद जब राष्ट्रीय फेडरेशन द्वारा आयोजित प्रायोजित किसी टूर्नामेंट में बच्चा भाग लेता है और उसमें जब मेडल लेके आता है, तब आप अपने बच्चे को स्टेट या नेशनल चैंपियन या नेशनल लेवल का खिलाड़ी मानिए। इस प्रकार के धोखाधड़ी में मत फंसिए, नहीं तो कल को आपका बच्चा भी एक नया पूनम पंडित बन के तैयार हो जाएगा, बन के खड़ा हो जाएगा। और मुझे आशा है कि आपको ये आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। और इस वीडियो का उद्देश्य बिल्कुल भी पूनम पंडित की आलोचना करना नहीं है, वो सिस्टम जो पूनम पंडित तैयार करता है, ऐसे फर्जी खिलाड़ी, फर्जी टूर्नामेंट्स में फर्जी मेडलिस्ट बना के जो इंटरनेशनल, फर्जी इंटरनेशनल खिलाड़ी समाज में पैदा कर देता है ना, ये उस सिस्टम, उस नेक्सस को एक्सपोज करने के लिए मैंने वीडियो बनाई। मेरा पूनम पंडित से पर्सनली कोई मतभेद, दुराव या नहीं है, मेरी उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, मेरा उनको एक्सपोज करने का एक ऐसा कोई इरादा भी नहीं है। मैं तो कहता हूँ कि इस प्रकार से आप अपने बच्चों को इस प्रकार के फ्रॉड से बचाइए। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच. बहुत जल्दी अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं।